अच्छा जीवन जीने के लिए ध्यान करना बहुत ज़रूरी है। यदि आप चाहते हैं कि आप शारेरिक रूप से स्वस्थ रहने के साथ ही मानसिक रूप से भी स्वस्थ रहें तो प्रति दिन ध्यान करें। ध्यान करने का मन बनाना उसके विशय में सोचना बहुत आसान है लेकिन उसे खुद से करना इतना आसान नहीं होता है। कई सारे लोगों को ध्यान करते समय तरहत्र की समस्याओं का सामना करना पड़ता है जैसे की बेचेनी होना, मन ना लगना आदी। अगली स्लाइड्स में बताए गए नियोमों का यदि आप पालन करेंगे तो आप जल्दी ही सही धंग से ध्यान करने लगेंगे। समय का चैन कई बार हम सही धक से मेडिटेशन इसलिए भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि हम गलत समय का चैन कर लेते हैं। ध्यान करने के लिए हर समय ठीक नहीं होता है। ध्यान के लिए सही समय सुभा 4 बजे से शाम 4 बजे तक होता है। इसके पीछे कारण यह है कि इस समय सूर्य और प्रित्वी के बीच 60 डिगरी का कोण बनता है। इस दौरान ध्यान करने से पियू शग्रन्थी और शीर शग्रन्थी पर अच्छा प्रभाव पड़ता है, जिस वज़से ध्यान में पूरा मन लगता है. स्थान का चैन बहुत जरूरी है कि आप जिस जगा ध्यान कर रहे हैं, उस जगा को अच्छे से देख ले, क्योंकि हर जगा ध्यान नहीं हो सकता. यदि आप बिस्तर पर बैठ कर शैन घर में मेडिटेशन करते हैं, तब तो आपका मन नहीं ही लग सकता है, इसलिए किसी ऐसे स्थान पर ध्यान करें, जहां पर शान्ती, सकारात्मक उर्जा और पर्याप्त रोशनी हो. बैठने का तरीका कई लोगों को मेडिटेशन करते वक्त इसलिए भी समस्या आती है क्योंकि उनके बैठने का तरीका गलत होता है, जिस वज़ा से उनके शरीर पर अलग-अलग जगा दबाव बनता है और उनका ध्यान भंग होता है. इसलिए जब भी ध्यान करने बैठें तो रीड की हड़ी को सीधा रखकर एकदम सीधे बैठें. धीले ढाले कपड़े पहनें और कंधो और गर्दन को अधिक न तो ताने और नहीं बहुत अधिक धीला भी न छोड़े. पहले थोड़ी कसरत कर लें. कई बार जब नयान्या ध्यान करना शुरू करते हैं, तो हमें बहुत अधिक सुस्ती और नीन्द आने लगती हैं, जिस वज़ा से हम ध्यान लगा ही नहीं पाते हैं. इसलिए जब भी ध्यान करने बैठें तो पहले थोड़ी कसरत कर लें. ऐसा करने से आपके शरीर में सही धंग से रक्त का संचार होगा और शरीर में थोड़ी गर्माहट आएगी जिससे की नीन्द ओड़ जाएगी. ध्यान के दौरान होने वाली बेचैनी से भी राहत मिलेगी.